Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा रेक्टल जो ब्लीडिंग है या लेट्रिन के रास्ते से जो ब्लड निकल रहा है उसके कॉजेस एंड कंडीशंस के बारे में। जो रेक्टल ब्लीडिंग है is always a serious issue. वास्तव में ब्लीडिंग कहीं से भी हो रही हो, इट इज ऑलवेज एबनॉर्मल। अगर ब्लीडिंग कहीं से भी हो रही है उसको हमेशा सीरियस थॉट दिया जाने की जरूरत है। उसमें दो चीजों के पर ध्यान देने की जरूरत है, that what may be the cause, what may be the site. मतलब दीज आर टू क्वेश्चंस जिनको हमेशा आंसर चाहिए, क्योंकि इनका आंसर मिलेगा तभी ट्रीटमेंट प्रॉपर हो पाएगा। तो इसलिए जब भी लेट्रिन में ब्लड आता है, whatever may be the colour, वो एक इवेल्युएशन मांगता है। जब हम कॉमन कॉजेस की बात करते हैं जिसके चलते ब्राइट रेड ब्लड आता है लेट्रिन के रास्ते से, तो नंबर वन पर आता है anal fissure. Anal fissure is a very common problem. Number दो पर आते हैं hemorrhoids, या जिसे आप Piles के नाम से जानते हैं, that's a very common problem. लेकिन जब भी लैट्रिन के रास्ते से ब्लड आता है तो रेक्टम या जो एडजेसेंट कोलोन है, यानी रेक्टम, सिग्मॉइड एंड ऊपर की जो कोलोन है, उसमें किसी भी तरह की गांठ जो कैंसरस भी हो सकती है, उस पर हमेशा ध्यान देने की जरूरत है। ऐसे ही कुछ पॉलिप्स होते हैं या गांठें होती हैं जो नॉन कैंसरस होती हैं, उनसे ब्लड आने लगता है। ये जो इस तरह के पॉलिप्स होते हैं रेक्टम में हो सकते हैं या कोलोन में कहीं भी हो सकते हैं। बाई एंड लार्ज इस तरह के जो पॉलिप्स हैं वो बच्चों में होते हैं, लेकिन ये एडल्ट्स में भी होते हैं। और पॉलिप्स से कभी ब्लीडिंग होगी तो वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करती है। ऐसे ही एक बीमारी है जिसे कहते हैं डायवर्टिकुलोसिस, जिसमें कि जो इंटेस्टीन है उसमें आउट पाउचिंग हो जाती है, यानी उसमें कॉम्प्लिकेशंस होते हैं तो ब्लीडिंग होने लगती है, उसको आपको ध्यान देने की जरूरत है। ऐसे ही जो एंजियोडिस्प्लेजियाज हैं, या वास्तव में ये इंटेस्टीन के अंदर एबनॉर्मल जो ब्लड वेसल्स हैं उनके गुच्छे बन जाते हैं, उनसे ब्लड आने लगता है। लेकिन हमारे देश में जो सबसे ज्यादा इस तरह की ब्लीडिंग होती है वो हमेशा इंफेक्शंस के चलते होती है। इसे कहते हैं इन्फेक्टिव कोलाइटिस। जो इन्फेक्टिव कोलाइटिस वो बैक्टीरिया के चलते हो सकती है, अमीबा के चलते हो सकती है, कभी-कभी कुछ वायरसेस के चलते भी होती है। एक और बीमारी है जिसे अल्सरेटिव कोलाइटिस कहते हैं, जो ऑटोइम्यून डिजीज है, वो भी काफी ब्लड लेके आती है। ऐसे ही कभी अगर इंटेस्टीन में इस्चेमिक कोलाइटिस हुई तो वो काफी ब्लड लेके आ जाती है। तो अगर हम कॉमन उनकी बात करें तो यही कॉमन बीमारियां हैं जिनके चलते लैट्रिन में ब्लड आता है। लेकिन हमारे जो देश है उसमें कभी इंटेस्टीन में टीबी पर्टिकुलरली आइलियोसिकल एरिया के आसपास है तो उससे bleeding is a very very significant problem.
और बच्चों में एक प्रॉब्लम होती है जिसे मेकल्स डायवर्टिकुलम कहते हैं, उसके चलते bleeding is a very common problem. लेकिन एक बात आपको हमेशा ध्यान देने की जरूरत है कि अगर लैट्रिन के रास्ते से ब्लड आ रहा है तो इट इज नॉट नेसेसरी कि वो बड़ी आंत से ही आ रहा हो। लैट्रिन के रास्ते से जो ब्लड है वो कभी-कभी छोटी आंत या ऊपर स्टमक से भी आ सकता है। जो स्टमक है, ड्यूोडेनम है, स्मॉल इंटेस्टीन है, वो कभी-कभी जो ब्लड है वहां से लीक करता है, वो लैट्रिन के रास्ते से आ जाता है। डिपेंडिंग अपॉन द स्पीड उसका कलर चेंज हो सकता है। अगर स्पीड ज्यादा है तो पता लगा कि स्टमक से आई मीन लीक कर रहा है, लेकिन ब्लड रेड बिल्कुल लैट्रिन के रास्ते से निकल रहा है, या स्लो लीक करेगा तो लैट्रिन बिल्कुल काली कोल टार जैसी हो जाएगी। जो स्टमक और उस तरफ के एरिया में जो प्रॉब्लम्स हैं, जो ब्लीडिंग लेके आती हैं, वो आपकी जानकारी में होनी चाहिए। जैसे गैस्ट्रिक अल्सर या ड्यूोडेनल अल्सर है, उनसे ब्लीडिंग हो सकती है। अगर खाने की थैली स्टमक में कोई कैंसर है या उ-, उस एरिया से ब्लीड कर रहा है, उससे हमेशा जो है ना, ब-, लैट्रिन में ब्लड आने का डर रहता है। अगर खाने की थैली या ड्यूोडेनम में एंजियोडिस्प्लेजियाज हैं, उनसे ब्लड लीक कर सकता है। ऐसे ही लिवर की बीमारी में खाने की जो नली है उसमें खून की नसें होती हैं जिन्हें कहते हैं ईसोफेजल वेरिसेस, इनसे कभी ब्लड लीक करता है तो वो नीचे की तरफ जाता है और लैट्रिन ब्लैक हो जाती है और खून की आपको कमी हो जाती है। तो जब भी लैट्रिन के रास्ते से ब्लड आ रहा है तो इट इज नॉट नेसेसरी कि सिर्फ बड़ी आंत का ही में बीमारी हो या वही रीजन हो, वो कभी-कभी छोटी आंत, ड्यूोडेनम, स्टमक एंड कभी-कभी ईसोफेजल वेरिसेस या oesophagus, these may be the areas जहां से ब्लड आ रहा हो। तो इसलिए बहुत कॉमन रीजंस जो हैं ब्लड आने के, उनको हमको समझने की जरूरत है। अगर हम इस कलर को ध्यान देंगे, उसकी जो स्पीड को ध्यान देंगे, इन कैरेक्टर ऑफ ब्लीडिंग, ब्लीडिंग को ध्यान देंगे, तो इनको रीजंस को आइडेंटिफाई करने में क्लिनिकली हमें हमेशा मदद मिलेगी। बट जो इन्वेस्टिगेशंस हैं वो इसको रेडिली कंफर्म कर देते हैं कि ब्लड कहां से आया। तो ब्लड के जो कॉमन कॉजेज हैं उनको समझने में अगर आप समझते हैं कि वीडियो हेल्प करता है तो उसको जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.